दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे टीजीटी पीजीटी के बारे में, साथ ही हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में। इसके अलावा अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती पीसीएस 2023 के नोटिफिकेशन, इसके साथ ही सीटेट को लेकर। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे।
दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे KVS PRT की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। अगर आप KVS PRT में एक सीट लेना चाहते हैं तो आप सभी को बेस्ट बुक ही परचेज करनी चाहिए, जो कि चक्षु प्रकाशन के माध्यम से तैयार की गई है। इसमें 2000 से ज़्यादा क्वेश्चन, साथ ही नए पाठ्यक्रम को ध्यान में रखकर ही तैयार किया गया है, क्योंकि KVS PRT का सिलेबस बिल्कुल नया है और आप सभी को वही पढ़ना चाहिए जो कि नए सिलेबस पर आधारित आपको पढ़ाया जाए। और चक्षु प्रकाशन की ये बुक बिल्कुल नए सिलेबस पर ही आधारित है, जिसमें आपको करंट अफेयर, इसके अलावा जनरल English सामान्य, इसके अलावा अगर बात की जाए शिक्षा शास्त्र, पर्यावरण विज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान और भी तमाम जो सब्जेक्ट आप सभी के पूछे जाने हैं उन सभी को यहाँ पर रखा गया है और कंप्लीट आपको स्टडी गाइड देखने के लिए मिलती है। जैसा कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख पाए, सभी महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को इस बुक के अंदर देखने के लिए मिलती हैं। इतना ही नहीं, एग्जाम में आने वाले मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। साथ ही सभी क्वेश्चन की सटीक उत्तरमाला, साथ ही आप सभी को व्याख्यात्मक हल भी मिलते हैं। इस बुक को आप AMAZON या FLIPKART या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से परचेस कर सकते हैं। AMAZON और FLIPKART के लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, अभी जाएं और परचेस करें।
तो शुरुआत करेंगे हम सबसे पहली अपडेट के बारे में। दोस्तों आप बहुत सारे प्रतियोगी छात्र कहीं ना कहीं बहुत सारी परीक्षाएं देते होंगे। आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी दिन रात मेहनत करते हैं इस बात को सोचकर कि आपको नौकरी मिले। नौकरी के लिए आप किसी न किसी भर्ती के अंदर अब तक बैठे होंगे और इस प्रकार का सहयोग आप सभी को देखने के लिए मिला होगा कि आपका पेपर ख़त्म हो जाने के बाद आप घर तक नहीं पहुंचे होंगे, तब तक आपको जानकारी मिल गई होगी कि परीक्षा के अंदर या तो सॉल्वर बैठे हैं या पेपर आउट जैसी खबरें निकल कर आ रही हैं। अब इन सवालों को लेकर तो सरकार कहीं ना कहीं बैकफुट पर चली जाती है, बोलती नहीं है, मौन धारण कर लेती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप आंख बंद कर लो तो बाहर अंधेरा हो जाएगा, क्योंकि सच जो है हमें वो स्वीकार करना पड़ेगा। सच यही है कि लगातार पेपर आउट हो रहे हैं। सीटेट की परीक्षा ऑनलाइन इसलिए करवाई गई थी जिससे कि पेपर आउट जैसे मामले देखने के लिए ना मिले, लेकिन जब से मामले ऑनलाइन शुरू हुए तब से और ज़्यादा धांधली भ्रष्टाचार बढ़ता जा रहा है। हाल ही में जब यूपीएसआई की परीक्षा देखने के लिए मिली थी, वहाँ पे दो दो तीन तीन मिनट के अंदर पूरा का पूरा पेपर सॉल्व कर, कर दिया गया था और बाद में उसको लेकर कोई कार्रवाई नहीं हो सकी। एक बार फिर से लिखा हुआ है कि सीटेट पर्चा लीक मामले को लेकर मेरठ से दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। नीचे आप सभी के सामने लिखा है कि एसटीएफ के माध्यम से सीटीईटी परीक्षा का पेपर लीक कराने वाले गिरोह को दो सदस्यों को गिरफ्तार करते हुए आरोपी के मोबाइल से पेपर को, पेपर को लेकर जो पीडीएफ है वो भी यहाँ से बरामद की गई है। पेपर लखनऊ में दो से तीन लाख रुपए की रकम देकर खरीद रहे थे। अभी सीटेट को लेकर खरीदे तो क्या शिक्षक बनेंगे? सीटेट के बाद फिर SUPERTET में आके खरीदेंगे, है ना। SUPERTET के अंदर जब ऐसा होगा तो वहाँ से एक मेहनत करने वाले छात्र की नौकरी को ले जाएंगे। तो ये चीज़ें समझने वाली बातें हैं, उनको लेकर सरकार एक बड़ा एक्शन उठाना चाहिए, क्योंकि अब पानी सर से ऊपर जा चुका है।
क्योंकि परीक्षा खत्म होने के बाद अभ्यर्थी अपने घर तक नहीं पहुंच पाते, तब तक उसको जानकारी मिल जाती है कि पेपर आउट हो चुका है। पेपर आउट हो जाने के बाद में या तो रद्द कर दिया जाएगा या फिर सरकार मानने नहीं वाली। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है पीसीएस के विज्ञापन को लेकर। पीसीएस 2023 के विज्ञापन का अगर आप इंतजार करें तो आपके लिए अच्छी खबर सामने निकल कर आ चुकी है। पीसीएस 2023 की प्रारंभिक परीक्षा 14 मई को प्रस्तावित है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अब तक परीक्षा का विज्ञापन जारी नहीं किया है। इस बीच प्रतियोगी छात्रों ने पीसीएस की मुख्य परीक्षा के वैकल्पिक विषय को हटाए जाने की मांग को लेकर सोशल मीडिया पर अभियान तेज कर दिया है। विज्ञापन में विलंब होने के कारण भी अब चर्चा होना शुरू हो चुकी है कि पीसीएस 2023 के अंदर मुख्य परीक्षा में बदलाव हो सकता है। हालांकि यह विज्ञापन जारी होने के बाद ही स्पष्ट हो सकेगा कि बदलाव होगा या नहीं होगा। पीसीएस की मुख्य परीक्षा के अंदर वैकल्पिक विषय को हटाने की मांग को लेकर चलाए जा रहे अभियान के तहत प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से मुख्यमंत्री और आयोग के अध्यक्ष से लगातार ट्वीट करके मांग की जा रही है कि जो आप सभी का वैकल्पिक विषय का मामला है उसको पूरी तरीके से हटा दिया जाए ताकि स्केलिंग से प्रतियोगी छात्रों को मुक्ति मिले और मूल्यांकन में समानता हो सके। Hindi भाषी मानविकी इसके अलावा विषय के छात्रों को लगातार यह मुद्दा उठाते रहे। विज्ञान विषय की अगर बात की जाए अभ्यर्थियों के माध्यम से पीसीएस परीक्षा में अतिरिक्त फायदा मिलता है। स्केलिंग की वजह से Hindi भाषी अभ्यर्थियों को काफ़ी नुकसान देखने के लिए मिलता है। अगर मुख्य परीक्षा से वैकल्पिक विषय हटा दिया जाता है तो प्रतियोगी छात्रों के लिए राहत भरी खबर होगी। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके अवश्य बताएं। पीसीएस 2023 का विज्ञापन जल्द जारी होने वाला है और सब कुछ ठीक रहा तो आप सभी को बहुत जल्द वेबसाइट पर भी देखने के लिए मिल जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है टीजीटी पीजीटी 2022 के एग्जाम को लेकर। टीजीटी पीजीटी 2022 को लेकर दो गुटों के माध्यम से धरना प्रदर्शन शुरू किया गया था और उसमें से एक का धरना प्रदर्शन समाप्त हो गया, लेकिन एक अभी भी जारी है। ऐसे में जो दूसरे अभ्यर्थी लगातार प्रयास कर रहे हैं, जो चयन बोर्ड के सामने धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, उनके माध्यम से टीजीटी पीजीटी को लेकर अध्यक्ष के ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, जिससे कि इसकी जो परीक्षा की तारीखें वो घोषित करवाई जाए। इसके अलावा जो दूसरा गुट है उनके माध्यम से शिक्षा मंत्री, उप मुख्यमंत्री, इसके अलावा जो भी प्रशासनिक अधिकारी हैं उन तमाम लोगों से मिलकर टीजीटी पीजीटी को लेकर दबाव बनाया जा रहा है। कल जब अभ्यर्थी मुलाकात करने पहुंचे तो जानकारी देखने के लिए मिली है कि टीजीटी पीजीटी को लेकर उप मुख्यमंत्री, इसके अलावा अगर बात की जाए शिक्षा मंत्री और भी तमाम लोगों को ज्ञापन सौंपे गए और मांग की गई कि TGT PGT exam date का अनाउंसमेंट की जाए और जो अध्यक्ष के माध्यम से हाथ पे हाथ रख के बैठे हुए हैं ना तो छात्रों से मुलाकात करें और ना ही छात्रों की मांगों को सुन रहे हैं, ऐसे में उनके ऊपर भी कार्रवाई को लेकर मांग की है। अधिकारियों की माने तो उनका कहना यह है, हालांकि अधिकारियों से सीधी बात नहीं, छात्रों की अगर माने तो उनका कहना यह है कि शासन की तरफ से टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर, इसके अलावा जो उनके विज्ञापन के अंदर पदों की संख्या का मामला है, इसके संबंध में जल्द से जल्द निस्तारण करने को लेकर कहा है। साथ ही अध्यक्ष को निर्देशित किया गया है कि छात्रों की मांगों को सुनकर उनको भरोसा दिलाएं और जो भी संभव हो सके उस फैसले को लें। लेकिन क्या शासन ये नहीं जानता कि चयन बोर्ड के अंदर सदस्यों की समस्या है?
अगर शासन चाहता है कि इस मामले को हल कराना तो सरकार को इस बात को समझना पड़ेगा कि उनके हाथ से ही भर्ती रुकी पड़ी है। अगर वो सदस्यों की नियुक्ति चयन बोर्ड में कर दें तो चेयरमैन के माध्यम से परीक्षा करवाई जा सकती है। लेकिन अब देखना ये होगा कि अधिकारी इसके अलावा शिक्षा मंत्री या उप मुख्यमंत्री के माध्यम से दिए गए निर्देश के आधार पर क्या टीजीटी पीजीटी भर्ती के अंदर कोई बदलाव होगा या फिर अभ्यर्थी लगातार जो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उसको लेकर चयन बोर्ड कहीं ना कहीं बाहर आके घोषणा करेगा। इंतजार दोनों बातों का है, लेकिन अलग अलग अभ्यर्थियों के माध्यम से अलग अलग प्रयास किए जा रहे हैं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है तीस को आने वाले एक और नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर। उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन की जब समय समय बात की जाती है तो पीएबी के अंदर सरकार ने दावा किया था कि लगभग एक लाख छब्बीस हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं। फिर बाद में शिक्षा मंत्री हमारे आ जाते हैं, उनके माध्यम से तिरसठ हज़ार पदों की जानकारी दी जाती है और उसके बाद से बार बार वो शिक्षा मित्रों को जोड़कर अनुपात समानुपात गा देते हैं। लेकिन सच क्या है उसकी आप सभी के सामने जो पोल है वो खुलती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा सत्रह जनवरी 2023 का नोटिफिकेशन है, मतलब कि कल की तारीख का, और ये मामला संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर शिक्षकों की खाली पदों की डाटा के बारे में। यहाँ पे अगर बात की जाए 2023 मार्च तक जो पद खाली होने वाले प्राइमरी के, मतलब कि सहायक अध्यापक के, इसमें से दो हज़ार सात सौ बासठ जो पद हैं वो प्राइमरी के हैं। बाकी इन सभी पदों को भरा जाता है प्रमोशन से, लेकिन ये जो पद आपको देखने के लिए मिलेगा इसको भरा जाएगा प्राइमरी सहायक अध्यापक, प्राइमरी शिक्षक भर्ती के माध्यम से। और ये एक ज़िले का डाटा नहीं है, आए दिन इस प्रकार के बहुत सारे डाटा जारी किए जा रहे हैं। अभी तक तीन पत्र जारी किए गए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। एक बात तो बिल्कुल तय है कि उत्तर प्रदेश 2023 के अंदर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन तो जारी होगा, बस आप लोग अपनी प्रिपरेशन करें, साथ ही सरकार के ऊपर दबाव बनाने का प्रयास भी करें। नीचे यहाँ पे अगर बात की जाए एक और को लेकर, तो मैंने आपको कल भी दिखाया था कि यहाँ पे जो सिद्धार्थनगर के अंदर पदों की संख्या है वो तीन हज़ार छः सौ तिरासी है और इसके अलावा अगर बात की जाए चंदौली के अंदर तो पंद्रह सौ उनचास है। सिर्फ इन्हीं इन्हीं को जोड़ दिया जाए तो लगभग लगभग आठ हज़ार के आसपास पद खाली हो जाते हैं। अगर तीन जिलों का ये हाल है तो पचहत्तर का क्या होगा, आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। भले ही सरकार सम, अनुपात समानुपात बढ़ाती है, लेकिन अब सरकार पूरे तरीके से बैकफुट पे आने वाली है, क्योंकि पदों की संख्या एक बड़ी संख्या में खाली है 2023 मार्च तक। हालांकि अभी सरकार के माध्यम से पहले प्रमोशन किए जाएंगे, प्रमोशन हो जाने के बाद में हो सकता है तबादले किए जाएं और उसके बाद नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिले, लेकिन 2023 का साल बिना नई शिक्षक भर्ती के नहीं होगा, ये मैंने आपको कई बार पहले भी बताया है। तो अपनी प्रिपरेशन मोटिवेट मोटिवेशन के साथ करते रहें, कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रिपरेशन को करें, क्योंकि ये भर्ती एक बड़ी भर्ती होगी, उसके बाद कब आएगी वो आप सभी जानते हैं, क्योंकि प्राइमरी के अंदर जल्दी जल्दी वैकेंसी सरकार के माध्यम से नहीं दी जाती है। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है यूपीपीएससी को लेकर सीधी भर्ती के बारे में। इसका जो विज्ञापन होगा वो इकतीस को जारी कर दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से सीधी भर्ती पंद्रह पदों के लिए इकतीस जनवरी को नया विज्ञापन जारी किया जाएगा। आयोग की ओर से पहली बार नई वेबसाइट पर उपलब्ध कराई गई सूचना, उनके मुताबिक अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो आयुष विभाग के अंदर भर्ती देखने के लिए मिलेगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.